दो महिलाओं ने अपनी बेटियों को डोनेट किया अपना गर्भाशय। अपनी बेटियों को माँ का सुख देने के लिए दो माओं ने अपना गर्भाशय अपनी अपनी बेटियों को डोनेट कर दिया। अहमदाबाद के सरकारी अस्पताल में पहली बार इस तरह की सर्जरी की गई ताकि उन्हें मिल सके माँ का सुख। माँ बनना लगभग हर स्त्री का सपना होता है, लेकिन कई बार मेडिकल प्रॉब्लम्स के चलते बहुत सी महिलाएं लाख जतन करके भी माँ नहीं बन पाती हैं। लेकिन आज की आधुनिक दुनिया में बहुत सी ऐसे तकनीकी आ गई हैं जिन्हें अपनाकर बहुत से लोग माता-पिता बने हैं। आज हम आपको इससे जुड़ी एक ऐसी मेडिकल एडवांसमेंट के बारे में बताने जा रही हूँ जिससे बच्चों के सुख से वंचित जोड़ों को थोड़ी राहत मिलेगी। दरअसल अहमदाबाद के एक सरकारी अस्पताल IKDCRC में दो माओं के गर्भाशय उनकी बेटियों को ट्रांसप्लांट किए गए। गुजरात और देश में पहली बार सरकारी अस्पताल में इस तरह का ट्रांसप्लांट हुआ है और विश्व में भी ये पहला ऐसा मामला है जहां एक ही दिन में दो महिलाओं का एक साथ एक ही अस्पताल में ट्रांसप्लांट हुआ है। ट्रांसप्लांट सर्जरी जिन दो महिलाओं पर की गई उनमें से एक हिंदू है तो एक मुस्लिम। 28 वर्षीय हिंदू महिला को जन्म से ही गर्भाशय की समस्या थी, जिस वजह से वो मां नहीं बन पा रही थी। अपनी बेटी की मां बनने की इच्छा पूरी करने के लिए इस महिला की मां ने अपना गर्भाशय उसे डोनेट करने का फैसला किया। दूसरी तरफ 22 साल की मुस्लिम महिला जन्म से ही MRKH टाइप 1 है, यानी जन्म से ही उन्हें गर्भाशय नहीं था। उनकी भी मां ने अपनी बेटी की मदद करने को ठानी। डॉक्टर्स का कहना है कि दोनों महिलाओं में ट्रांसप्लांट सर्जरी सफल रही। डॉक्टर्स का कहना है कि इस सर्जरी के बाद ये दोनों महिलाएं मां बन सकती हैं और आगे उन्हें किसी तरह की कोई समस्या नहीं होगी। आपको बता दें कि ये अनुमान के मुताबिक भारत में 15% महिला इनफर्टिलिटी यानी बांझपन की समस्या की वजह से मां नहीं बन पाती हैं। 5000 में से एक महिला को शरीर में गर्भाशय की समस्या होती है। इन महिलाओं के लिए अब ये सर्जरी उम्मीद बन रही है कि वह सरकारी अस्पताल में कम खर्च में ऑपरेशन करवाकर मां बन सकती हैं।